मैंने कल Rahul Gandhi जी ने जो लोकसभा में भाषण दिया है, उसको ध्यान से सुना है और मुझको लगता है कि पप्पू बड़ा हो गया है। उनके संबोधन को बहुत ध्यान से सुनना चाहिए, क्योंकि वो बहुत गहरी साजिश रच रहे हैं। वो हिंदुस्तान में एक धर्म के लोगों को दूसरे धर्म के लोगों के साथ लड़वाना चाहते हैं, वो देश का दोबारा विभाजन करवाना चाहते हैं और विभाजन करवाना कांग्रेस के डीएनए में है। उन्नीस सौ सैंतालीस में इन्होंने धर्म के आधार पर देश का बंटवारा कराया और लाखों लोग मरे उसमें। इनके डीएनए में है, ये दोबारा इन्होंने साजिश रखी है। और हमारी तो संस्कृति थी हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभी भारतीय भाई भाई, पर अब ये उससे डेविएट कर रहे हैं, उससे परे जा रहे हैं और ये एक विभाजन करवाना चाहते हैं ताकि यहाँ पर लड़े। ये बहुत गंभीर है, मैं इसके ऊपर बहुत कुछ बोल सकता हूँ पर बोलूँगा नहीं, क्योंकि इसके ऊपर बोलने के बजाय इसको इग्नोर करना ही बेहतर है। देश के हित में है कि इनके भाषण को नज़रअंदाज किया जाए ताकि जो इनके नापाक इरादे हैं वो कामयाब ना हो सके।
Rahul Gandhi ने आज फिर कहा है कि ये नरेंद्र मोदी की दुनिया है और यहाँ से सच्चाई मिटाई जा रही है।
देखिए, ये कांग्रेस ने एक एजेंडा सेट कर लिया है और मुझे लगता है कि इन्होंने कोई यूनिवर्सिटी बनाई है, वहाँ सभी कांग्रेसियों को बुला बुला कर झूठ बोलने की प्रैक्टिस करवाई जा रही है। इन्होंने सारा चुनाव झूठ के आधार पर लड़ा और अब आगे भी ये जो कुछ बोल रहे हैं सब झूठ बोल रहे हैं। ये झूठ को कैसे सच साबित करना है उसके ये फार्मूले बना रहे हैं।